उस, उसके बाद ही वो ये तय करेगा कि हमको journalist बनना है।
अपने आप को तैयार करें, क्या
तो आपको पता चलती है तो शायद फिर आपके सपने टूट भी सकते हैं। अब आपको एक शेड्यूल के तौर पर करना होगा।
का पढ़ने का नज़रिया थोड़ा सा अलग होना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने पसंदीदा YouTube channel Journalism Sikhe पर स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आपका साथी Andaram Bishnoi और आज मेरे साथ हैं पत्रकार सुनील शर्मा। आप में से कई सारे दोस्तों ने कमेंट करके पूछा था कि हम वर्तमान में कोई दूसरे स्ट्रीम का कोर्स कर रहे हैं, लेकिन भविष्य में हमारा प्लान है कि हम इस मीडिया क्षेत्र में अपना करियर बनाएं। तो अभी वर्तमान में चाहे हम भले ही कोई दूसरा कोर्स कर रहे हो, लेकिन मीडिया में आने के लिए पहले से किस तरह से प्लानिंग करनी चाहिए, हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये तमाम तरह की बातें हैं वो आपके जहन में, जिस तरह से मैंने कमेंट्स पढ़ा आपके जहन में है। तो इन्हीं बातों को लेकर, इन्हीं सवालों के जवाब जानने के लिए आज पत्रकार सुनील शर्मा के साथ में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं सुनील शर्मा का धन्यवाद देना चाहूँगा। सुनील भाई, आपने अपने ऑफिस में से टाइम निकाला और आप आए, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद अणदाराम। देखो, अ, अगर सपोज़ कोई जो एक लड़का है या लड़की है, अगर एक स्टूडेंट ये तय कर चुका है कि उसको एक journalist journalist बनना है, Journalism के जो सेक्टर है वहाँ पर जाना है, तो ये है कि उसमें उस तरीके का इंटरेस्ट होगा। न्यूज़ जो एक जो एक है उसका रुझान या झुकाव उस उस बच्चे का उस तरफ होगा और जाहिर सी बात है उस उसके बाद ही वो ये तय करेगा कि हमको journalist बनना है। लेकिन जब आप एक बार ये तय कर लेते हैं कि आपको journalist बनना है, तो अब देखिए ये एक मॉडर्न ज़माना है। एक एक ज़माना था जब journalist बनने के लिए आपको सीधे जा एक एक दफ्तर में जा कर के वहाँ किसी को असिस्ट करना पड़ता था और आप करते करते सीखते थे। आज ज़माना बदल गया है। ये जो Journalism का जो हमारा जो सेक्टर है, ये एक पूरा प्रोफेशनल, एक full full fledged professional sector ये बन गया है। यहाँ पर बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आपको बेहतर प्रशिक्षण जो है वो अवेलेबल करवाती हैं।
ले, लेकिन सुनील, सवाल सबके जहन में, देखो जब हम मीडिया के क्षेत्र में नहीं थे तो हमारे जहन में भी कई तरह के सवाल थे। तो उनके जहन में सवाल ये है कि आखिर हम अभी चाहे भले ही हम चाहे बी एस, मान लो कोई बंदा बी एस सी कर रहा है अभी, चाहे फाइनल ईयर में हो या फर्स्ट ईयर में हो, लेकिन उसको उसको लगता है जैसे ही बी एस बी एस सी मेरी कंप्लीट होगी तो मैं अपना Journalism के लिए या तो डिप्लोमा करूँगा या फिर मास्टर कोर्स करूँगा। तो फिलहाल उसको प्रेजेंट में किस तरह से मतलब अपने आप को किन बातों का ध्यान रखे, किस तरह से वो अपने आप को तैयार करे, क्या पढ़ना चाहिए, क्या देखना चाहिए, ये तमाम तरह की कुछ बातें हैं वो जानना चाहते हैं दर्शक।
देखिए इसके लिए सीधा है बहुत मुश्किल नहीं है क्योंकि ये एक इंटरनेट का ज़माना है, एक ग्लोबल विलेज का एक दौर है और इसमें जब आप ये तय कर चुके हैं कि हमको जो है Journalism में जाना है, तब आप सिंपल आप इंटरनेट पर गूगल पर जाइए, आपको वहाँ पर टॉप इंस्टीट्यूट मिलते हैं देश के। आईआईएमसी है, जामिया है, आईपी आईपी यूनिवर्सिटी है दिल्ली की, हैदराबाद यूनिवर्सिटी है, पुणे यूनिवर्सिटी है, पंजाब यूनिवर्सिटीज़ है। ये ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो Journalism का एक बेहतर प्रशिक्षण अवेलेबल इनके यहाँ पर एक एक बच्चे को मिलता है। तो कोई भी लड़का जो सपोज़ कोई भी स्ट्रीम में वो अगर वो ग्रेजुएट है और यहाँ से पोस्ट ग्रेजुएट करना चाहता है, तब आप डिप्लोमा कर सकते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन में और डिग्री भी कर सकते हैं। डिग्री में आपको एमए की डिग्री यहाँ पर मिलती है, एमएससी की भी डिग्री Journalism में आजकल मिलने लगी है।
बिल्कुल सुनील, मैं आपको यहाँ रोकना चाहूँगा। मैं दर्शकों को ये पहले तमाम तरह की बातें बता चुका हूँ, एक्चुअली वीडियो पहले से ही अलग से बना के, लेकिन पॉइंट इज़ दैट कि अ, हमें क्या करना चाहिए। जैसे मान लो मेरे ख्याल से उनको न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए, टीवी देखना चाहिए, वो खैर अलग बात है कि, कि कौन सा चैनल देखे या किस हिसाब से देखे, ये तमाम तरह की चीज़ें होती हैं मेरे ख्याल से।
देखिए, ये एक चीज़ है, चाहिए नहीं, अगर ये चीज़ें आपके अंदर हैं आप तभी न्यूज़ में आते हो। अगर ये चीज़ें नहीं हैं, सपोज अगर किसी को न्यूज़ में इंटरेस्ट ही नहीं है तो ऑफकोर्स वो न्यूज़ में आएगा ही क्यों?
हम्म।
अगर वो आना चाहेगा तो फिर मैं उसको सलाह नहीं दूंगा।
हम्म।
अगर आप न्यूज़ देखते हो, आपका रुझान है न्यूज़ की तरफ, और ये जो न्यूज़ जो सेक्टर है ये आपको ये आपको अट्रैक्ट करता है, आपका अटेंशन ग्रैब करता है। आप चाहते हो कि कि नहीं नहीं मैं देखो ग्लैमर को देख करके मत आओ।
हम्म, वो एक ग्लैमर्स है टीवी दुनिया की बात न्यूज़ की।
मैं नहीं कहूँगा कि आप एक टीवी पर केवल सो कॉल्ड जो ग्लैमर है एंकर्स का तमाम जो है उसको देख करके अगर आप न्यूज़ में आ रहे हैं, गलत है, क्योंकि ग्लैमर के पीछे की जो रियलिटी है जब आपको पता चलती है तो शायद फिर आपके सपने टूट भी सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो अ, एक, एक मीडिया में भी कई तरह की तस्वीरें हैं। एक एक ग्लॉसी तस्वीर है जो बाहर से आपको एंकर्स हैं जो बहुत ही ग्लॉसी और coat pant suit boot tie में दिखते हैं, लेकिन हकीकत बहुत कई बार बहुत अलग होती है।
हम्म।
तो आप केवल ग्लैमर को देख करके मत आइए, आपको अगर न्यूज़ के प्रति आपका पैशन है, आप एक दीवानगी है, एक जुनून है, अगर आपका न्यूज़ एक समाचार की जो दुनिया है, आपको लोगों से कम्युनिकेट करना अच्छा लगता है।
हम्म। हम्म।
दरअसल ये कम्युनिकेशन का सेक्टर है।
हम्म।
अगर आप आपको कम्युनिकेट करना अच्छा लगता है, लोगों के साथ आपको संपर्क बैठाना अच्छा लगता है, कोई चीज़ को आप बेहतर तरह से प्रेजेंट कर पाते हैं, तो फिर मुझे लगता है कि ये सेक्टर जो है फिर आपके लिए है।
हम्म।
क्या करना चाहिए जहाँ तक ये बात है, तब आप ये चूज़ कीजिए कि आपको कौन से इंस्टीट्यूट में जाना है।
हम्म।
मैं सलाह दूंगा कि आप प्रॉपर जाइए, एक, एक वहाँ पर एक कोई कोर्स आप कीजिए, प्रशिक्षण लीजिए, और उसके बाद में जो है आप वहाँ।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सुनील, ये जो बा, जहाँ बात आती है फिर इंस्टीट्यूट की, तो मैं दर्शकों के लिए एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ। और दर्शकों, आपको पता होगा कि मेरा जो, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहला ही वीडियो है, आप वीडियो लिस्ट में जाइए, चेक कीजिए, पहला वीडियो है, उसमें मैंने टॉप फाइव अच्छी कॉलेज जो इंडिया के अंदर है, उनके बारे में मैंने जानकारी दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप बिल्कुल वो देख लीजिए। सुनील, सवाल अब हम थोड़ा सा और अंदर जाने की कोशिश करते हैं गहराई से। अगर खैर जितना हम समझ पाए हैं अभी हम, मैं भी अभी नया नया हूँ, लेकिन जो भी हमारा मकसद यही है कि जो भी हमारे हमारे पास जानकारी है आपकी सहायता के लिए हम उस जानकारी को आपके साथ साझा कर सकें। सुनील, बात यहाँ पर पैसों की की जाए, देखो पैसन अलग चीज़ होती है और पैसा भी कहीं ना कहीं मायने रखता है।
देखो बात ऐसी है कि अगर पैशन है, you know, अगर एक दीवानगी है, जुनून है, तो आप उस चीज़ को बेहतर तरह से करते हैं। मुझे लगता है कि परफेक्शन फिर आपके काम में भी आता है। जब आप एक बहुत ही लगाव और प्यार के साथ, डेडिकेशन के साथ आप कोई काम करते हैं, तब आप उस काम को बेहतर करते हैं। और जाहिर सी बात है जब आप एक काम को बेहतर करते हैं तो ऑफ कोर्स वो चीज़ें आती हैं, रिटर्न आपको मिलता है। अगर ऐसा नहीं है कि अगर एक होता है कि गीता में अगर जो भगवान ने कहा है नहीं कर्म करे जाओ, फल की इच्छा मत करो, मत करो, लेकिन अगर आपने कर्म किया है आपको फल मिलेगा, डैम श्योर फल मिलेगा। तो पैसे की मुझे नहीं लगता कि टेंशन करनी चाहिए। हाँ, लेकिन अगर आप केवल पैसे को देख करके आ रहे हैं तो शायद फिर गलत हो जाएगा। ये एक एक दीवानगी वाला मुझे लगता है कि सेक्टर है। यहाँ अगर आपको एक, एक जो करियर ऑप्शन के तौर पर आप, आप ले रहे हैं कि अगर आप कोई चाहता है कि नहीं हम नाइन टू फाइव कोई जॉब है या मुझे प्लेसमेंट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मेरी लाइफ सेटल है कि नहीं है, ऐसा ऐसा देखिए यहाँ टू प्लस टू बराबर फोर नहीं होता है। ये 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 जुनूनियत वाले जो कुछ सेक्टर्स हैं, ये चाहे वो कोई खेल की दुनिया हो, चाहे सिनेमा की दुनिया हो, चाहे राजनीति की दुनिया हो, तो यहाँ पर आप दो प्लस दो चार मत करो। अगर आपके अंदर काबिलियत है, अगर आपके अंदर जुनून है, आप एक मुकाम तक पहुँचते हैं। फिर जब आप एक मुकाम तक पहुँचते हैं तो मुझे लगता है कि आप जितना डिज़र्व करते हैं आपको वो मिलता है। In terms of money, in terms of fame, in terms of power, जो भी वो जो, जो चीज़ है आपको वो मिलता है। बट अगर आप केवल पैसे के लिए आ रहे हैं तो फिर मुझे लगता है कि शायद आप गलत कर रहे हैं।
तो दर्शकों, आपके बहुत सारे सवाल थे, आप कमेंट्स बॉक्स में ढेर सारे सवाल पूछते हो कि आखिर आ, क्या मैं भी पत्रकार बनना चाहता हूँ। मतलब सुनील, मैं दर्शकों के कमेंट्स पढ़ता हूँ, हर कोई कमेंट्स कर रहा है, वही कह रहा है मेरे को रिपोर्टर बनना है, कुछ कह रहा है मेरी घर की परिस्थिति अच्छी नहीं है फिर भी मैं Journalism में आना चाहता हूँ, मैं मतलब कुछ इंजीनियरिंग कर रहे हैं फिर भी वो कह रहे हैं हम जर्नल journalist बनना चाहते हैं। आखिर एक क्रेज़ देखने को मिल रहा है। लेकिन फिर भी मैं दर्शकों को जिस तरह से अभी सुनील ने बात बताई है कि पैसा, आप आप पैसे को तरफ मत देखिए, अगर आपके अंदर वो काबिलियत है, अगर आपके अंदर वो पाग एक कई पागलपन है, जुनून है, तो उसमें फिर आप जितना चाहो उतना कमा सकते हो, कित, आप किस तरह से अपने आप को प्रेजेंट कर पाते हो। कुल मिला के सार यही है सुनील।
देखिए, जो करियर को लेकर के जो भी लड़के हैं जो अभी उस दिशा में उनको कदम बढ़ाना बाकी है या वो एक अपने जीवन के उस मुकाम पर हैं जहाँ का उनका एक अगला कदम ये तय करेगा कि वो किस सेक्टर में जाएं। वो एक निर्णायक एक कदम बढ़ाने के के वाले वाले स्टेप पर हैं। तो मुझे लगता है कि आपको पैसा, ये जो चीज़ें हैं, ये ये बहुत नीचे पायदान पर आपको कर देनी चाहिए। सबसे पहला है कि क्या आपको ये अच्छा लगता है। मैं मैं आपको फिर बता दूं कि कम्युनिकेशन का जो फील्ड है ये केवल न्यूज़ का नहीं है, न्यूज़ के अलावा भी इसमें बहुत सारे और भी ऑप्शन हैं, करियर के ऑप्शन हैं। ये एक्चुअली ये कम्युनिकेशन का एक सेक्टर है जहां आप मास के साथ में कम्युनिकेट करते हैं। उसके तमाम जरिए होते हैं। आप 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 न्यूज़ है, एडवर्टाइजिंग है, पीआर है, हाँ।
हम्म। हम्म, बहुत सारी और तमाम तरह की चीज़ें हैं। अ, तो मैं उम्मीद करता हूँ आपके अपने जो सवाल थे, आप जिस तरह से आप पूछते हो, फिर भी अगर हो सकता है आपको पूरी आपको लगता है अभी भी आपको कन्फ्यूजन है तो प्लीज़ आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाइए, आप अपना सवाल पूछिए। समय समय पर मेरा मकसद भी यही है, मैं Journalism के बारे में आपका जो भी कन्फ्यूजन है, जो भी आप जानकारी चाहते हो उसके ऊपर वीडियो बनाओ। जाते जाते सुनील ये जानना चाहूँगा कि आखिर जो नए पत्रकारिता के स्टूडेंट है या फिर वर्तमान में पढ़ाई कर रहे हैं या फिर जो आना चाहते हैं, उनके लिए क्या आखिर में दो शब्द कहना चाहोगे?
देखिए, जो ये तय कर चुके हैं कि हमको Journalism में जाना है, I am damn sure कि वो न्यूज़ देखते होंगे, उनका झुकाव इस तरफ होगा। बट आपको अब जो चीज़ आप सब कॉन्शियसली करते हो, जो आप डेली रूटीन का जो हिस्सा मान करके करते हो, अब आपको एक शेड्यूल के तौर पर करना होगा। आपको कॉन्शियस होकर के आपको टेलीविज़न देखना होगा, आपको कॉन्शियस होकर के अखबार भी पढ़ना होगा, अखबार के एडिटोरियल्स पढ़ने होंगे। जो एक जो सामान्य इंसान जिस नज़रिए से अखबार पढ़ता है या टेलीविज़न देखता है, आप केवल न्यूज़ कंज्यूम नहीं कर रहे हो, आपको आपको वो as as a master देखना है। आपको वो देखना है कि सपोज़ जब टीवी टेलीविज़न चल रहा है तो वो आपका एक एक तरीके से क्लास क्लास में कोई टीचर आपको पढ़ा रहा है। जब आप न्यूज़ जब आप अखबार में अगर, अगर आप पढ़ रहे हो, अखबार पढ़ रहे हो, तो आपको लगता है कि आ, कोई कोई टीचर है और कोई एक मास्टर सैंपल आपके सामने रखा हुआ है, तो फिर आपको उसका क्राफ्ट देखना है, आपको वो बेहतर मतलब एक एक अलग नज़रिए से उसको देखना होगा। और जब आप कंटिन्यू एक डेली रूटीन का जब ये हिस्सा बनाएंगे तो मुझे लगता है कि आपका जितने जो एंट्रेंस में आप जो बैठने जा रहे हैं, जितने भी बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स के जब आप एंट्रेंस और यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस में जब आप जाएंगे, तब आपको इससे जो है बहुत ही हेल्प मिलेगी कि आप, हाँ, आप जो न्यूज़ को जो कंज्यूम कर रहे हो ना, उसको कॉन्शियसली एक एक बेहतर ढंग के साथ आप इसलिए आप कंज्यूम करोगे क्योंकि आपको इसी फ़ील्ड में आगे जाना है।
हाँ
तो आपका जो नज़रिया है वो बाकी लोगों से अलग होगा टेलीविज़न देखने का या कोई ज पत्र पत्रिका और अखबार पढ़ने का।
हाँ, अगर आप अखबार पढ़ते हो तो एक आप सामान्य पाठक पढ़ता है और अगर आप अगर Journalism के फील्ड में जाना चाहते हो तो आपका पढ़ने का नज़रिया थोड़ा सा अलग होना चाहिए। आपको बहुत सारी तमाम तरह के एंगल्स होते हैं, आप उन अखबार को जो खबर लिखी गई है उस खबर को सेंस को समझ सकते हो, किस हिसाब से कौन सा पहलू अगर लगता है कि हाँ इसमें ये पहलू स्पष्ट नहीं है। अब बहुत तमाम तरह की चीज़ें, अगर आपने वो भी वीडियो नहीं देखा कि आखिर समाचार क्या होता है, वो भी वीडियो मैं बना चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे दूंगा। सुनील, समय निकाला, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे साथ आए। तो दर्शकों, बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और अगला वीडियो कौन से टॉपिक पर होना चाहिए या फिर आप पत्रकारिता संबंधित किस तरह की जानकारी चाहते हैं, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले हफ्ते एक नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।